हाय गाइस, स्वागत है आपका OYES Foundation में। OYES Foundation स्टार्ट कर रहा है, शुरुआत कर रहा है सेहत छोटी छोटी बातों से, और उसमें आज जो हमारी कड़ी है जो फिटनेस को लेके है कि जो बच्चे हैं जो आठ साल, दस साल, बारह साल के, चौदह साल के बच्चे हैं, वो अधिकतर यूट्यूब पे फिटनेस को देखते हैं। जो बड़े बड़े एथलीट्स हैं, इंटरनेशनल प्लेयर्स हैं, जो वो हार्ड वर्कआउट करते हैं दिखाने के लिए कि हाँ वो कितने फिट हैं, उसी हाई इंटेंसिटी वर्कआउट को, उसी हैवी वर्कआउट को हमारे छोटे बच्चे घर में अप्लाई करते हैं और जिसके कारण उन्हें बैक इंजरी और नी पेन ऐसी बहुत सारी छोटी छोटी इंजरीज़ का सामना करना पड़ता है। वो भूल जाते हैं। जैसे कि आ, सबसे पहले तो मैं बता दूं कि जो छोटे बच्चे हैं वो जिम अभी बिल्कुल ना कीजिएगा। कोशिश कीजिए जब आपकी उम्र 16 साल या 18 साल से ज़्यादा हो जाए तभी जिम वर्कआउट कीजिए, और जितना हो सके मैनुअल वर्कआउट कीजिए, आप खुद अपनी बॉडी वेट से वर्कआउट कीजिए। और अब तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी आ गई है, पावर बैंड आ गया है, थायरा बैंड आ गया है, ऐसे बहुत सारे आपके पास इक्विपमेंट है जिनके जिनके साथ आप अपनी सेहत को अच्छा बना सकते हैं। और साथ ही साथ मैं कहना चाहता हूँ उनसे कि अगर आप एक हाई इंटेंसिटी स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करना चाहते हैं, स्ट्रेंथ से पहले आप अपने बेसिक चीज़ों पर काम कीजिए, अपनी थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी पे काम कीजिए, थोड़ा इंडोरेंस पे काम कीजिए, फिर स्ट्रेंथनिंग पे जाइए। और जब आपका ये तीनों अच्छा होगा, फ्लेक्सिबिलिटी, आपका इंडोरेंस और स्ट्रेंथ, फिर आप अगर स्पीड वर्क पे जाएंगे तो आपका स्पीड अच्छा निकलेगा। और जब आपका फ्लेक्सिबिलिटी, इंडोरेंस, स्ट्रेंथ, जब ये तीनों अच्छे हो जाएं और स्पीड आनी शुरू हो जाए, जब ये चारों मिला के फिर आप एजिलिटी मूवमेंट कीजिए, क्विक मूवमेंट कीजिए, एक्सप्लोजिव मूवमेंट कीजिए। अधिकतर हो क्या रहा है अभी सभी बच्चे यूट्यूब पे वीडियोस देखते हैं, वो एक्सप्लोजिव मूवमेंट करते हैं, क्विक मसल्स रिएक्शन रिएक्शन करते हैं। तो उस मसल्स रिएक्शन का जो स्टार्टिंग में बिना किसी प्रिपरेशन के आप करते हो लगातार, तो उसका इम्पैक्ट मसल्स लोड नहीं ले पाती, और जिसका कारण होता है मसल्स का दोनों साइड से जहाँ भी एंडिंग होता है वहाँ पे वो इंजरी में कन्वर्ट हो जाती है। तो इन बातों का ध्यान रखिए। नीचे मेरा नंबर लिखा है, फ़ोन नंबर्स, आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं और मुझे व्हाट्सअप करके मैसेज कीजिए। I will call back to you. और रिगार्डिंग जो भी आप मेरे से क्वेश्चन करना चाहते हैं सेहत को लेके, फिटनेस को लेके, तो मैं आपके जवाब ज़रूर दूंगा। हो सकता है थोड़ा समय लगे, बट आपको कॉल ज़रूर करूँगा। Thank you.